Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों आज एक बार फिर से आप सभी लोगों का यूपीटेट स्पेशल क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, लगातार सभी सटीक क्लासेस आप सभी के लिए अलग अलग सब्जेक्ट्स की लेकर आ रहे हैं, जिसमें आपकी कल से हमने मैराथन क्लास स्टार्ट कर दी। मैराथन क्लास इसके अंतर्गत आपके बहुत ही सिलेक्टेड चुनिंदा क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं। पूरे तीन सौ प्रश्नों की सीरीज है आपकी बाल विकास की, पर्यावरण अध्ययन की। कम से कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन कराते हुए हम इस सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। उम्मीद करते हैं आपने अभी तक के हमारे 56 क्वेश्चन जो कि आपके चाइल्ड डेवलपमेंट, पेडागॉजी से, साइकोलॉजी से संबंधित थे, वो कंप्लीट कर लिए होंगे। अगर आपने इन क्वेश्चंस को ना देखा हो तो जरूर देखिएगा। मैराथन का सेकेंड पार्ट आप सभी के बीच में लेकर आए हैं। सुबह हमने आपको EVS मैराथन क्लास का पार्ट वन दिया था, उस क्लास को भी अगर आपने ना देखा हो तो जरूर देखिएगा। एकदम सिलेक्टेड टॉपिक, एकदम सिलेक्टेड क्वेश्चंस पूरी व्याख्या के साथ आपको बताते हुए चल रहे हैं। तो एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे से समझिएगा, तैयार करिएगा और इन क्वेश्चंस को देखना मत भूलिएगा। चलिए पहुंचते हैं हम लोग आज के नए क्वेश्चन की ओर। 57 क्वेश्चन से हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे और आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि दुर्बलीकरण बाधा है। तो दुर्बलीकरण क्या होता है, यानी कि कमजोर होना, कमजोर रूप में हम समझ सकते हैं अगर सीधे शब्दों में कहा जाए तो ये बाधा है किस रूप में, कार्यात्मक स्तर पर। कार्यात्मक स्तर पर दुर्बलीकरण जो है वो उसे बाधा के रूप में देखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं के अनुसार जिसे पूर्व प्रत्यात्मक काल के रूप में जाना जाता है, किस अवस्था से संबंधित है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपको समझना पड़ेगा। पूर्व प्रत्यात्मक जब हम नाम दे देते हैं तो प्रत्यात्मक की जगह हम क्या कर सकते हैं, संक्रियात्मक कर सकते हैं। यानी कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत की जो सेकंड अवस्था, दूसरी अवस्था हमने आपको बताई थी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, इसी का दूसरा नाम क्या होता है, पूर्व प्रत्यात्मक अवस्था। इसका हमने आपको जो समय बताया था दो वर्ष से लेकर के सात वर्ष तक का समय बताया था। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाओं में दूसरी अवस्था यह है, याद कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। एक अच्छा विद्यालय वो है जो, अच्छा विद्यालय हम किसको मानेंगे, तो अच्छा विद्यालय बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे तथा कक्षा के वातावरण को प्रगतिशील व प्रेरणास्पद बनाए। यानी कि अच्छा स्कूल हम किसको मानते हैं, जो कह सकते हैं आदर्श विद्यालय जिसको हम कह सकते हैं, वो क्या हो जाएगा, जहां पर सामाजिक स्तर यानी कि किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव ना हो, सभी बच्चे आपस में मिलजुल कर एक सामाजिक रूप से सामंजस्य बनाते हुए पढ़ाई करें। और दूसरा क्या हो जाएगा कि जो क्लास का वातावरण हो, जो क्लास का एनवायरनमेंट कैसा हो, प्रगतिशील हो, प्रेरणात्मक हो, और साथ ही साथ कैसा होना चाहिए, रोचक होना चाहिए, ताकि बच्चे मन लगाकर पढ़ सकें, उनको क्लास बिल्कुल भी बोरिंग ना लगे। अगला क्वेश्चन दिया गया, बुद्धि समावेशित करती है किसको, बुद्धि जो होती है वो अभिसारी चिंतन को समावेशित करती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अपसारी चिंतन, अभिसारी चिंतन, हंड्रेड हर बार आपको कम से कम एक दो क्वेश्चन देखने को जरूर मिलते हैं, निश्चित तौर पर यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। एक अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या होता है? अच्छे शिक्षक की जब हम लोग बात करते हैं तो उसका जो सबसे अच्छा गुण माना जाता है वो संप्रेषण कौशल होता है। उसका संप्रेषण कौशल यानी कि कम्युनिकेशन स्किल, यानी कि हम आपको पढ़ा रहे हैं और हम आपको इस प्रकार से पढ़ाएं कि आपको प्रत्येक चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए, हम आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर दें, हम आपके सभी प्रश्नों का बहुत ही शालीनता से उत्तर दें, ये एक प्रकार का संप्रेषण कौशल कहलाता है, कम्युनिकेशन स्किल कहलाती है। और एक अच्छे टीचर में ये गुण होना बहुत ही आवश्यक होता है। यदि बार-बार क्वेश्चन पूछने पर टीचर स्टूडेंट को डांट दे, झल्ला दे या फिर किसी भी प्रकार से उसके अनमने ढंग से व्यक्त करेगा तो निश्चित तौर पर वो एक आदर्श शिक्षक के रूप में नहीं गिना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन है, क्योंकि अधिगम कार्य के लिए यानी कि जो सीखने की, लर्निंग की जो प्रोसेस है उसके अंतर्गत जो बच्चे तत्परता का आकलन करते हैं यानी कि जल्दबाजी का आकलन करते हैं, तो इस शिक्षकों के लिए क्यों कठिन है? तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते। बहुत अच्छा पॉइंट दिया गया कि जो हम तत्परता को कठिन क्यों होता है उसको व्यक्त करना या उसको आकलन कर पाना, क्योंकि उसके जो जितने भी पॉइंट्स होते हैं, जितने भी बिंदु होते हैं वो सभी मैच्योर नहीं होते, एक साथ नहीं होते हैं, इस वजह से क्या कहलाता है, कठिन मानी जाती है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि तत्परता के तत्व कौन-कौन से, तो ऊपर हमने आपको क्या बताया था कि इसके तत्व सभी परिपक्व नहीं होते, एक साथ नहीं होते, तो इसमें आपकी क्या आ जाती है, परिस्थितियां, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, सामाजिक परिवेश आ जाता है, अभिप्रेरण स्तर आ जाता है, बुद्धि का विकास आ जाता है, और इसके बाद आपका सबसे महत्वपूर्ण जो है वो आ जाता है विषय वस्तु की समझ। ये सभी चीजें तत्परता के तत्व के अंतर्गत आते हैं। और निश्चित तौर पर जब हम बात यहाँ पर तत्परता की करते हैं तो ये बिंदु सभी एक साथ मैच्योर नहीं होते, परिपक्व नहीं होते। ये सभी चीजें ऐसी होती हैं जो अपने वातावरण के अनुसार, अपने समय के अनुसार बदलती रहती हैं, जिस कारण ये सभी एक साथ स्टेबल नहीं हो सकती हैं। अगला पॉइंट देखिएगा सभी लोग, क्वेश्चन दिया गया है आपके सामने कि एक शिक्षण विधि में दो या अधिक शिक्षक सहयोग पूर्वक विषयों की योजना बनाते हैं, पूरा करते हैं तथा सदैव विद्यार्थियों पर इसके प्रभाव का मूल्यांकन आवर्ती रूप से करते हैं। यह कौन सी विधि है? बहुत अच्छा पॉइंट दिया गया है। ये भी क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चन मोस्टली आपको सीटेट में देखने को मिलते हैं, लेकिन एक दो नंबर यहाँ से भी पूछे जा सकते हैं। तो दोबारा से फिर से क्वेश्चन को पढ़िएगा। दो या दो से अधिक शिक्षक सहयोग पूर्वक विषयों की योजना बनाते हैं, पूरा करते हैं तथा सदैव विद्यार्थियों पर इसके प्रभाव का मूल्यांकन आवर्ती रूप से करते हैं। ये आपका टोली शिक्षण कहलाता है। क्या कहते हैं? टोली शिक्षण कहते हैं। पहले टोली में ए, कह सकते हैं रूल्स बनाना, उसके लिए रेगुलेशंस बनाना, फिर उस आधार पर उसको आवर्ती रूप में सब पर अप्लाई करना, उनका मूल्यांकन करते हुए उसको सब पर अप्लाई करना टोली शिक्षण के अंतर्गत आ जाता है। इसका विकास संयुक्त राज्य अमेरिका में 1950-60 के मध्य में हुआ था, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभिसारी चिंतन को किस नाम से जाना जाता है? अभी हमने आपको ऊपर कहा था अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन, दोनों को अगर आप लोग एक मिनट भी पढ़ लेंगे निश्चित तौर पर दोनों डिफ्रेंसिएशन बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पर दिया गया अभिसारी चिंतन क्या हो जाएगा, निगमनात्मक चिंतन भी इसको कहा जाता है, यानी कि एक पूरा, एक पूरी वेल प्रोसेस में चलने वाली प्रक्रिया है, नियम जैसे होगा, फिर उसके एग्जाम्पल्स इस रूप में ये पूरी प्रक्रिया चलती है, ये आपकी निगमनात्मक चिंतन के रूप में जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक नियमों व कानूनों के विरुद्ध व्यवहार करने वाला बालक कहलाता है। जो बालक हो वो सामाजिक नियमों और कानूनों के विरुद्ध व्यवहार करे तो उसे क्या कहेंगे? बाल अपराधी के रूप में हम लोग समझते हैं, क्योंकि उसने क्या किया, जो नियम बनाए गए हैं, जो हमारी ए, समाज के नियम हैं और हमारे जो कानून के नियम हैं, उनका जब कोई उल्लंघन करता है, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो, सभी के लिए प्रत्येक चीज़ एक नियम के तौर पर चलती है। बस बात ये होती कि वो अपनी मानसिक स्तर को प्राप्त कर चुका हो, हालांकि कह सकते हैं लगभग बारह तेरह की उम्र को पार कर चुका हो, ये बाल अपराधी के रूप में जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा से क्या तात्पर्य है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफी दिन से इस क्वेश्चन का वेट कर रहे थे। इंक्लूसिव एजुकेशन जो होती है वो क्या होती है? ये आपकी ऐसी शिक्षा होती है, ऐसे नियमित विद्यालयों में सभी प्रकार के बालकों का बिना किसी भेदभाव के स्वागत करना। सीधे से एक ही लाइन में आपके सभी प्रश्नों के उत्तर दे दिए गए हैं, यानी कि आपकी जो नियमित क्लासेस चलती हैं, आपके विद्यालय में आप जाते हैं, उसमें अन्य कई प्रकार के बालक आते हैं, चाहे वो दिव्यांग की श्रेणी में आए, चाहे वो गरीब हो या सामाजिक रूप से पिछड़े हो, आर्थिक रूप से, यानी कि किसी भी रूप से अगर पिछड़े बालक हैं और हम उनको अलग रूप से देखते हैं, अलग ढंग से देखते हैं, अलग बैठालते हैं, तो ये सभी चीज़ें आपकी समावेशी शिक्षा के अंतर्गत नहीं आती हैं, बल्कि उन सभी को समान शिक्षा का अधिकार है, समान रूप से पढ़ने का अधिकार है और समान रूप से उनको उन अन्य बालकों के साथ पढ़ाना, ये हमारा उद्देश्य है। साथ ही साथ ये नियम भी है जिसे हम समावेशी शिक्षा का नाम देते हैं, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, बाल अंतर्बोध परीक्षण का निर्माण किसने दिया था? यानी कि जो बच्चों के लिए अंतर्बोध परीक्षण किया गया, एप्टीट्यूड टेस्ट रखा गया है, वो किसने दिया था? अब काफ़ी लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो गए होंगे क्योंकि सिर्फ इतना नाम दिया गया है, लेकिन आप लोगों ने सीएटी का नाम सुना होगा। एक आपको हमने बताया था टीएटी, एक आपको बताया था सीएटी। यहाँ बात किसकी हो रही है? यहाँ बात हो रही है सीएटी परीक्षण की, चाइल्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। ये आपका एक प्रकार से एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, बौद्धिक क्षमता को मापने का टेस्ट होता है, जो कि मुख्य रूप से किसने दिया था? लियोपार्ड वेलक ने इसका प्रतिपादन किया था 1948 में सीएटी परीक्षण। लेकिन जब बात अपने देश की आती है तो अपने देश के लिए इसमें कुछ चेंजमेंट करने के बाद उमा चौधरी जी ने इस नियम को, इस कह सकते हैं परीक्षण को भारत में लॉन्च किया था। किसने किया था? उमा चौधरी आप लोगों को नाम याद रखना है। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया सभी लोगों को। अब यहाँ पर बात हम लोग किसकी कर रहे थे? टी ए टी। हालांकि आगे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, आपका कोई भी टॉपिक, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसे हमने मिस कर दिया हो, जिसे हमने छोड़ दिया हो। अगर आपने निश्चित तौर पर क्वेश्चंस अच्छे ढंग से समझ लिए तो ये आपके पूरे अंक दिलाने में सक्षम होने वाले हैं निश्चित तौर पर। बस आपको प्रत्येक चीज़ को बहुत ही अच्छे से याद करते हुए समझते चलना है। लगातार क्लासेस दे रहे हैं, सभी सब्जेक्ट को कवर करते हुए आपको क्लासेस दी जा रही हैं। बस आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा, सभी क्लासेस को देखते रहिएगा। टी ए टी की यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे, मरे और मुर्रे ने ये आपका मुख्य रूप से परीक्षण दिया था, जो थीमेटिक एप्टीट्यूड टेस्ट कहा जाता है, जो कि वयस्कों के लिए होता है। सी ए टी बच्चों के लिए होता है और टी ए टी वयस्कों के लिए होता है। अंतर आप लोगों को याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र है। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र कौन से होते हैं? जहां पर बालक जो अनुवांशिक रूप में व्यक्त करता है, यानी कि अनुवांशिकता एक प्रकार की व्यक्तिगत विभिन्नता को व्यक्त करती है, यानी कि आपके अंदर जो गुण होंगे वो दूसरे के अंदर नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपके माता-पिता के गुण आप में आते हैं और दूसरे के माता-पिता के गुण उसके अंदर जाते हैं। तो ये लिंग भेद हो गया, शारीरिक रचना हो गई, मानसिक योग्यताएं हो गई, ये एक प्रकार से डिफ्रेंशिएट करती हैं आपको दूसरे से, इंडिविजुअल डिफरेंस के रूप में इसको जाना जाता है। कम से कम एक अंक इस टॉपिक से जरूर देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते विद्यार्थियों में अभिप्रेरणा विकसित करने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो दोस्तों विद्यार्थियों में अभिप्रेरणा विकसित करने के लिए क्या करेंगे, उनको नई तकनीक सिखाएंगे, उनको नई नई विधियों का प्रयोग करेंगे ताकि उनमें, उनके अंदर क्या हो, अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेट होते रहें। उनको अलग-अलग ऐसी विधियों से पढ़ाएंगे जो कि रोचक हो, जो कि सभी को साथ में लेकर चलने वाली विधियां हो, ताकि उनमें पढ़ाई का जो है वो उत्साह बना रहे, उनके अंदर अभिप्रेरणा विकसित होती रहे। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के क्रियान्वयन के बाद कक्षा कक्ष। सबसे पहले समझ लीजिएगा R T E act, right to education act कब आया था? 2009 में इस एक्ट को पारित किया गया था। इसके क्रियान्वयन के बाद क्लासरूम में क्या परिवर्तन हुए? तो ये अप्रभावित है, क्योंकि शिक्षा का अधिकार विद्यालय में कक्षा की औसत आयु को प्रभावित नहीं करता। यानी कि आर टी ई एक्ट के अंतर्गत क्या बताया गया था? इसके अंतर्गत बताया गया था कि 6 से 14 वर्ष के जो बालक हैं उनको सभी को अनिवार्य रूप से शिक्षा प्रदान की जाए। लेकिन एक बात और कही गई थी कि 6 से 14 वर्ष तक के बालकों को उनकी क्लासरूम के अनुसार कम से कम 8 तक की जो शिक्षा है वो क्लास 8 तक की शिक्षा अनिवार्य रूप से दी जाए। ये इस एक्ट का मुख्य बात है जो आप लोगों को याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण क्या है, टीचिंग क्या कहलाती है?
तो ये एक प्रकार की स्किल होती है, एक प्रकार की आर्ट होती है, यानी कि एक कला भी है और आपका कौशल भी है। अब आपको देखना है आप इसको किस रूप में देखते हैं, किस रूप में आप दूसरों तक ये पहुंचा पाते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक विधि को सर्वप्रथम प्रस्तावित किया। प्रयोगात्मक विधि बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए विलियम वुंट को जाना जाता है। विलियम वुंट का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा। हम आधुनिक मनोविज्ञान की बात करते हैं, प्रयोगात्मक मनोविज्ञान की बात करते हैं, तो विलियम वुंट को इसका जनक माना जाता है। लिपजिंग में इन्होंने ही सबसे पहले इन चीज़ों पर परीक्षण किए थे। जर्मनी के लिपजिंग में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा, बहुत बार आपको बता चुके हैं। 1969 में ये इन्होंने सबसे पहले आधुनिक मनोविज्ञान को लेकर कई प्रयोग किए थे, जिसके बाद इन्होंने ही प्रयोगात्मक मनोविज्ञान को जन्म संस्थापित किया। इनके जनक माने जाते हैं विलियम वुंट। अगला क्वेश्चन है 74 नंबर क्वेश्चन, बहुत ही सटीक, कम समय में पूरी तैयारी की तैयारी आपकी चल रही है। मानव आवश्यकताओं का पदानुक्रम किसने दिया था? मानव आवश्यकता कह सकते हैं आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत किसने दिया था? अब्राहम मैस्लो को इस सिद्धांत के लिए जाना जाता। किसको? अब्राहम मैस्लो को इस रूप में इनके इस सिद्धांत को बताया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यानी कि पहले जो बालक है, पहले जो मनुष्य है, वो अपनी बेसिक नीड्स को प्राप्त करता है, उसके बाद उसके कुछ ऊपर की नीड्स को प्राप्त करता, अंत में वो इस ऐसी नीड्स को प्राप्त करता जो संसार से जुड़ी हुई होती हैं और एक प्रकार से समाज में प्रतिष्ठा प्रदान करने वाली होती हैं। लेकिन सबसे नंबर एक पर क्या होता है? बेसिक नीड्स को प्राप्त करता है। तो ये चीज़ें इन्होंने अपने इस आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत के अंतर्गत बताई हैं। अगला क्वेश्चन है अब्राहम मैस्लो द्वारा लिखित पुस्तक। दोस्तों फिर आपको बता रहे हैं, पुस्तक जितनी भी आपको बता रहे हैं सब एक जगह नोट कर लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि कम से कम एक अंक आपको CDP में बुक्स से जरूर मिलेगा और यही कुछ मनोवैज्ञानिक हैं जिनकी बुक्स पूछ दी जाती हैं। तो दिया गया अब्राहम मैस्लो द्वारा लिखित पुस्तक का क्या नाम है? तो इनकी अपियरी ऑफ ह्यूमन मोटिवेशन 1946 में इन्होंने ये बुक लॉन्च की थी ह्यूमन मोटिवेशन को लेकर के, अभिप्रेरणा को लेकर के। निश्चित तौर पर अब आप इस बुक को नहीं भूलेंगे। अगला क्वेश्चन है, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम किस वर्ष लागू किया गया था? प्राथमिक शिक्षा को लेकर जो कार्यक्रम लागू किए गए थे वो 1946 में लागू किया गया था। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम तैयार कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया, अधिगम के मुख्य क्षेत्र कौन से होते हैं? तो दोस्तों अधिगम यानी कि सीखने की बात की जाए तो सीखने की देखिए ना कोई क्षेत्र होता है ना कोई एज होती है, लेकिन जब हम स्पेसिफिक एरिया की बात करते हैं, क्षेत्र की बात करते हैं, उसमें आपका संज्ञानात्मक क्षेत्र यानी कि बौद्धिक विकास की बात करते हैं, भावनात्मक विकास की बात करते हैं और क्रियात्मक अधिगम की बात करते हैं। ये कुछ अलग-अलग क्षेत्र हैं जिनके आधार पर आप अलग-अलग चीज़ों को सीखते हैं, अलग-अलग चीज़ों, अलग-अलग क्षमताओं से रिलेटेड कार्य करते हैं। अगला क्वेश्चन, एक सजीव कक्षा स्थित में सबसे अधिक संभावित है, क्या संभावित होता है? शिक्षक छात्र की वार्ता। ये एक सजीव यानी कि एक लाइव क्लास, एक अच्छी ऐसी क्लास, सजीव क्लास यहाँ किसको कहा गया है? सजीव क्लास ऐसी क्लास को कहा गया है जिसमें एक्टिव रूप से सभी प्रतिभाग करें, छात्र भी और स्टूडेंट्स भी। तो ये आपकी कैसी कहलाती है? एक्टिव क्लास। लेकिन ये कब अधिक संभव है? जब शिक्षक और छात्र आपस में एक दूसरे से क्वेश्चन पुट करें, अपने एक दूसरे के डाउट्स को क्लियर करें। अगर मान लीजिए हम सीधे सीधे आपको एक सांस में पढ़ाते चले जाएं तो आपको क्लास बोरिंग लगने लगेगी। इस वजह से बार बार आपको समझाते हैं, बार बार अलग रूप में आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं ताकि आपके कोई भी डाउट हो वो क्लियर हो जाए, साथ ही साथ आप बिना बोर हुए क्लास में एंड तक बने रहें। इसीलिए क्वेश्चन भी आपसे पूछते हैं और आप लोग उसके आंसर्स भी कमेंट बॉक्स में देते रहते हैं। अगर अभी तक आपको क्लास पसंद आ रही है तो दोस्तों लाइक जरूर करिएगा। साथ ही साथ हमारी कुछ क्लासेस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए जो कि आपके लिए निश्चित तौर पर अंतिम समय में रामबाण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनको भी जरूर देख लीजिएगा। 79 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, पुनर्बलन के प्रकार। तो दोस्तों पुनर्बलन के प्रकार की जब हम लोग बात करते हैं तो सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन, शारीरिक दंड और नकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन ये इसके अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ पर बात आती है सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन क्या होता है कि जब हम किसी की प्रशंसा कर देते हैं, जब हम उसको मोटिवेट कर देते हैं, पुनर्बलन क्या होता है? पुनः बल देना, यानी कि किसी चीज को दोबारा से रीस्टार्ट कर देना, एक प्रकार से कहना। तो जब हम कोई चीज पॉजिटिव वे में करना, निश्चित तौर पर हम उसको शाबाशी देंगे, उसका उत्साहवर्धन करेंगे ताकि वो दोबारा से उस कार्य को करने के लिए तैयार हो जाए, मोटिवेट हो जाए। अगला आपका नकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन, किसी को डांट देना, उसको आंखें दिखा देना, उसको धमकी दे देना, ये चीज़ें आपके नकारात्मक हो जाती हैं। फिर उसके बाद बच्चा आपसे डरने लगता है, आपके सामने आने की हिम्मत नहीं करेगा, और अगर करेगा भी तो नज़र नीचे किए चुपचाप बैठा रहेगा, क्योंकि उसके अंदर जो उत्साह उत्पन्न होने वाला था वो पहले ही समाप्त हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का समाजशास्त्रीय प्रकार का सिद्धांत किसने दिया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों स्प्रेंजर का बात का नाम आप लोगों ने व्यक्तित्व में सुना होगा, पहले भी हमने आपको बताया था। स्प्रेंगलर कहीं कहीं नाम इनका देखने को मिलता, कहीं कहीं स्प्रेंजर लिखा हुआ मिलेगा। इन्होंने समाज शास्त्रीय प्रकार का सिद्धांत दिया था जो कि किससे संबंधित है? पर्सनालिटी से संबंधित है, व्यक्तित्व से संबंधित है। इन्होंने व्यक्तित्व के अलग-अलग प्रकार भी सिद्धांत में बताए थे, जो कि आपको आगे व्यक्तिगत रूप से बताएंगे जब हम इस टॉपिक को क्लियर करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, एक शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण चुनौती क्या होती है? तो दोस्तों शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को आनंदप्रद बनाना, यानी कि जो टीचिंग लर्निंग की प्रोसेस चल रही, जो क्लासरूम में वो पढ़ा रहा है बच्चों को, उसको कैसे रोचक बनाया जाए, कैसे उसको आनंदपूर्ण बनाया जाए, कैसे उसको ऐसा बनाया जाए कि बच्चे बोर ना हो, और वो प्रत्येक चीज़ को समझ लें, तो वो क्या होता है, एक महत्वपूर्ण चुनौती के रूप में होती है। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को कक्षा में कार्य करना चाहिए किस रूप में? प्रजातांत्रिक भूमिका का। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर आप लोगों को समझना है कि प्रजातांत्रिक भूमिका क्या होती है, लोकतांत्रिक भूमिका क्या होती है, यानी कि डेमोक्रेसी का प्रयोग करना, किसी भी के साथ भी भेदभाव नहीं करना, यानी कि कुछ छात्र जो होते हैं, कुछ टीचर जो होते हैं वो छात्र के चहेते हो जाते हैं, कुछ छात्र जो होते हैं वो उनसे दूरी बना लेते हैं, यानी कि हमें ऐसा कुछ नहीं करना कि कोई हमसे दूरी बनाए, कोई हमारे प्रश्नों का उत्तर ना दे और कोई हमसे भागने की कोशिश करे। हमें प्रत्येक छात्र को समान रूप से समान समय देना है और समान रूप से उनको समझाना है, ताकि क्लास में एक प्रकार का लोकतांत्रिक व्यवहार बना रहे, कोई ये ना कह सके कि हमने दूसरे के साथ पार्शियलिटी की, हमने दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार किया है। ये एक आदर्श क्लास का सबसे महत्वपूर्ण गुण माना जाता है। ये बाल केंद्रित शिक्षा की ओर भी बल देता है। अगला क्वेश्चन है, अधिगम का सबसे उपयुक्त कार्य क्या है? तो ये आपके व्यवहार परिवर्तन, यानी कि जब आप खुद सोचिए, अधिगम यानी कि जब आप चीज़ों को सीख रहे हैं, लर्न कर रहे हैं, तो इससे क्या होगा, आपके व्यवहार में परिवर्तन आएगा, यानी कि आप जिस प्रकार के समाज में जैसी चीज़ें सीखते हैं वो आपके व्यक्तित्व को दर्शाती हैं, वो आपके जो व्यवहार को दर्शाती हैं। यानी कि यदि आप अच्छे, अच्छी जगह बैठ रहे हैं, अच्छी चीज़ों को सीख रहे हैं, निश्चित तौर पर आपका जो समाज होगा, आपके जो कम्युनिटी होगी वो भी उसी प्रकार की होगी और उसी प्रकार का आपका व्यवहार भी हो जाएगा। ये सीखने से कुछ चेंजमेंट आते हैं जो सबसे उपयुक्त माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, बालक का चिंतन किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? तो बालक का जो चिंतन होता है वो आत्मकेंद्रितता के द्वारा, इसके अलावा सजीवतावाद, सजीवतावाद के द्वारा और यथार्थवाद के द्वारा प्रदर्शित होता है। अगला क्वेश्चन है, फ्रोबेल ने किस खेल पर प्रमुख रूप से बल दिया था? तो फ्रोबेल के बारे में आप लोग जानते होंगे, बच्चों के लिए इन्होंने एक शिक्षण विधि बनाई थी, एक खेल के द्वारा सीखने पर बल देने वाली विधि बनाई थी। मुख्य रूप से किसके लिए थी? बच्चों के लिए थी। इसका आंसर आपको अगले क्वेश्चन में मिलेगा, लेकिन यहाँ आपको समझना किस खेल पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इन्होंने गेंद के खेल पर, जो बॉल होती है उससे खेलने पर मुख्य रूप से बल दिया था फ्रोबेल ने। फ्रोबेल ने जो अपनी प्रणाली की स्थापना की थी, इन्होंने जो शिक्षण प्रणाली बनाई थी, किंडरगार्टन शिक्षण प्रणाली इसका नाम इन्होंने रखा था, यानी कि बालकों का उद्यान भी इसको कहा जाता है। इन्होंने इस प्रकार से शिक्षण पर बल दिया था ताकि बच्चों को पढ़ाया जा सके, उनको खेल के द्वारा ऐसे रोचक वे में पढ़ाया जा सके ताकि प्रत्येक चीज़ उनको कम से कम समय में सीख जाए, कम से कम समय में तैयार हो जाए। अगला क्वेश्चन 87 नंबर क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट शिक्षण विधि किससे संबंधित है? तो दोस्तों प्रोजेक्ट शिक्षण विधि हमने आपको बताई थी, परियोजनावाद से संबंधित है। जॉन डीवी प्रोजेक्ट शिक्षण विधि के रूप में जाने जाते हैं, इनका संबंध जॉन डीवी से है, ये प्रयोजनवाद से भी संबंध रखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है वह जल्दी व प्रभावशाली तरीके से सीखता है, यह सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? यानी कि जब बालक खुद से तैयार है, यानी कि उसकी खुद की इच्छा है किसी चीज़ को सीखने की, जब उसका मन उस कार्य में पहले से ही बना हुआ तो निश्चित तौर पर क्या होगा, वो और उसको कम समय में जल्दी से जल्दी और प्रभावशाली तरीके से सीख लेता है। ये सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया था। व्यवहारवाद के अंतर्गत इनका नाम मुख्य रूप से लिया जाता है और इन्होंने इसके बारे में, थॉर्नडाइक ने इसके बारे में चर्चा परिचर्चा की थी, इनके बारे में सिद्धांत दिया था। इनके सभी मूल मुख्य और गौण सिद्धांत आप लोगों को याद रखने हैं, इनके जो मुख्य नियम है वो याद रखने हैं और प्रत्येक चीज़ अच्छे से समझते चलना। कोई भी डाउट हो तो आप लोग हमसे कमेंट करके या आप लोग इंस्टाग्राम पर भी हमको फॉलो करके वहां पर अपने डाउट्स को डायरेक्ट मैसेज के थ्रू कवर कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं। सुपर टेट के नोट्स के लिए काफ़ी लोग पूछ रहे हैं तो आपको बताना चाहेंगे बिल्कुल नोट्स तैयार हैं, आप लोग उसके बारे में पहले यूपी टेट पर फोकस करिए। सुपर टेट की क्लासेज, उसके नोट्स, सब कुछ भी आपको हमारी मोबाइल ऐप या हमारे माध्यम से मिलते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का परिणाम किसका परिणाम था? तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आखिर है क्या। तो दोस्तों ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड एक ऐसी योजना शुरू की गई थी, एक ऐसा ऑपरेशन बनाया गया था ताकि जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं प्रत्येक स्कूल की, प्रत्येक विद्यालय की, उनको पहले पूर्ण किया जा सके। पेन, डस्टर, टीएलएम, ये सभी ब्लैक बोर्ड, ये सभी चीज़ें इसके अंतर्गत मुख्य रूप से आ जाती हैं और ये पूरे कह सकते हैं हम लोग देशव्यापी एक ऑपरेशन चलाया गया था। ये आपका राष्ट्रीय शैक्षिक योजना उन्नीस सौ छियासी में जो शिक्षा नीति आई थी उसके अंतर्गत राजीव गांधी जी के कार्यकाल में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड लॉन्च किया गया था। सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए, उनको सिखाने में किसी भी ऐसी चीज़ की कमी ना पड़े ताकि उनको सिखाया ना जा सके, इस वजह से इस ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड को शुरू किया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन आपके सामने है, एक व्यक्ति वैधानिक रूप से दृष्टिबाधित है, यदि उसका विजन क्षेत्र 20 डिग्री है जबकि उसकी विजुअल एक्यूटी जो है वो कितनी है, अत्यधिक उपयुक्त सुधार के लिए ठीक आंख से छः बटे साठ से कम है, यानी कि जो उसकी आंख है वो ज़्यादा खराब है और जो उपयुक्त सुधार है उससे ठीक आंख से छः बटे साठ कम है, क्योंकि 20 डिग्री तक देख पाता है। इसको अलग अलग रूप में समझना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, सृजनात्मक चिंतन सदैव कैसा होता है? सृजनात्मकता जहां पर होगी वहां क्रिएटिविटी भी होगी, वहां रचनात्मकता सदैव देखने को मिलेगी, क्योंकि जब आप नई चीज़ों को करते हैं, नए रूप में करते हैं, निश्चित तौर पर आपको क्रिएटिविटी चाहिए होती है, आपका मस्तिष्क खुला हुआ होना चाहिए और साथ ही साथ आपको मुक्त उत्तर वाले प्रश्न आने चाहिए। ये चीज़ें इसके अंतर्गत मुख्य रूप से बताई जाती हैं ताकि उसका जो मन है, उसका जो मस्तिष्क है वो बंधा ना रहे, वो अलग-अलग चीज़ों को आसानी से सीख सके। अगला क्वेश्चन है, विकास की कौन सी अवस्था तनाव व तूफान की अवस्था कहलाती है? कल हमने आपको दूसरे रूप में चीज़ बताई थी, कल हमने स्टेनले हॉल के कथन के रूप में आपको बताया था किशोरावस्था तनाव, अधिक तनाव व तूफान की अवस्था कहलाती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, किशोरावस्था बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सभी लोग जुड़ते रहिए, कमेंट करते रहिए और इसी प्रकार से क्वेश्चंस का आंसर करते रहिए लगातार। आपको जैसे ही हमारी मैराथन क्लास समाप्त होगी उसके तुरंत बाद से हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की एक बहुत बड़ी सीरीज ला रहे हैं, सिर्फ सिलेक्टेड क्वेश्चंस की, साथ ही साथ आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज ला रहे हैं। काफ़ी लोग इंग्लिश के लिए भी कह रहे थे, यदि आप लोग इंग्लिश की क्लास भी चाहते हो तो कमेंट जरूर करिएगा, उसकी क्लास भी तैयार कर रहे हैं, जल्द आप सभी को प्रोवाइड करेंगे। अगला क्वेश्चन है 93 नंबर क्वेश्चन दिया गया, फ्राइड की विकास अवस्थाओं के अनुसार किस अवस्था को प्रारंभिक विद्यालय आयु समझा जाता है। सिगमंड फ्रायड का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इनका मुख्य रूप से तो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत आता है, इसके अलावा इन, इनके कई अन्य भी सिद्धांत थे। तो इसमें पूछा गया कि फ्राइड की जो विकास की अवस्थाएं इन्होंने बताई थी, किस अवस्था को प्रारंभिक विद्यालय आयु माना गया है, तो ये इन्होंने मुखावस्था बताई थी। इन्होंने देखिए सिद्धांत दिए वो तो दिए ही, साथ ही मानव विकास की अवस्थाएं भी बताई, कन्य, कई अन्य चीज़ों के बारे में भी इन्होंने चर्चा की थी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अभिप्रेरित बालक के मुख्य गुण कौन-कौन से होते हैं। अभिप्रेरित की बात कर रहे हैं यानी कि कैसे मोटिवेटेड बालक जो होते हैं उनके मुख्य गुणों की यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, तो उनके मुख्य गुण कौन-कौन से होते हैं, इसका आपका क्या आंसर हो जाएगा। सीखने की इच्छा मुख्य रूप से उनमें देखने को मिलती है। इसके अलावा सीखने की अव-, अवेष्टन यानी कि अन-, आंतरिक रूप से वो कितना तैयार हैं, और आकांक्षा स्तर यानी कि वो कितने जिज्ञासु प्रवृत्ति के हैं, कितना कुछ जानना चाहते हैं, ये उनके सीखने के अभिप्रेरित होने की मुख्य विशेषताएं होती हैं। अगला क्वेश्चन है, सतत और व्यापक मूल्यांकन के कार्य सीसीई, जो कि हमने आपको सुबह EVS की क्लास में भी बताया था, कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत और व्यापक मूल्यांकन, इसके कार्य तो संचित अभिलेख जो आपके स्टोर्ड अभिलेख हैं वो सभी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट होनी चाहिए। दत्त कार्य जो आपका प्रोजेक्ट वर्क कहते हैं हम लोग वो होना चाहिए। और साथ ही साथ आपका क्या दिया गया, देखिए क्या लिखा गया, एनकाउंटर एनकेडाउल रिकॉर्ड, या, जो आपका रिकॉर्ड होता है, जो आपका जितना भी रिकॉर्ड है वो सभी होना चाहिए, अकाउंटेबल रिकॉर्ड व अन्य जितनी भी रजिस्टर्ड चीज़ें होती हैं वो सीसी के अंतर्गत होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है, देखते रहिए, विशेष अवधि के दौरान विकास प्रगति करता है लेकिन इस अवधि में समायोजन के लिए विराम करता है, यह विकास के नियम को अनुसरित करता है। किस प्रकार के चक्राकार प्रगति का जो सिद्धांत था उसके नियम को प्रतिपादित करता है, उसके नियम को अनुसरित करता है कि विकास की एक विशेष अवधि जो जब होती है तो विकास की गति यानी कि डेवलपमेंट की गति बढ़ जाती है, तीव्र हो जाती है, लेकिन इसमें समायोजन जो होता है वो एक प्रकार से रुक जाता है। अगला क्वेश्चन है, डिसग्राफिया किस कठिनाई से जुड़ा हुआ है। आपको हमने अक्षमताएं पढ़ाई थी, सीखने में जो अधिकम अक्षमताएं होती हैं जिनमें बालकों का सीखने में मन नहीं लगता, कई प्रॉब्लम्स होती हैं, वे इसके अंतर्गत आती हैं। उसी में एक का नाम है डिसग्राफिया और ग्राफिया जहां आ जाए समझ लीजिए लिखने की बात हो रही, डिस लग गया यानी कि लिखने की अक्षमता, तो लिखने की क्षमता से संबंधित क्या होता है, डिसग्राफिया इससे संबंधित होता है।
98 नंबर क्वेश्चन है, सीखने का वह सिद्धांत जो केवल अवलोकित व्यवहार पर निर्भर है, सीखने के लिए किस सिद्धांत से जुड़ा हुआ? तो संज्ञानात्मकता जो हमने बताई थी, जो बौद्धिक क्षमता हमने बताई थी, वो क्या करती है? वो अवलोकित व्यवहार पर आधारित होती है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने दिया गया कि शिक्षा में समावेशन का क्या अर्थ है? समावेशी शिक्षा आ जाए, समेकित शिक्षा आ जाए या फिर समावेशन आ जाए, सभी चीज़ें बिल्कुल बिल्कुल सेम होती हैं। समावेशन में भी हम यहाँ क्या आपको बताएंगे, यहाँ हम आपको बताएंगे कि सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा प्रणाली में स्वीकारना, यानी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ देना, ये आपका शिक्षा में समावेशन कहलाता है। अगला क्वेश्चन हंड्रेड नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। मैराथन क्लास में जैसा कि आपको बताया, कम से कम समय में अधिक क्वेश्चंस को पूरी व्याख्या के साथ बताएंगे, प्रत्येक डाउट को क्लियर करेंगे। तो वो डाउट अगर फिर भी आपको होता है तो कमेंट करना मत भूलिएगा। दिया गया क्वेश्चन, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में लोगों की आशा व इच्छाएं पूरी करने के संदर्भ में सही गलत का निर्णय बनाती हैं? तो दोस्तों हमने आपको अलग-अलग अवस्थाएं इनके सिद्धांत में बताई थी। कोहलबर्ग ने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो इनका नैतिक विकास का सिद्धांत था। इसके अंतर्गत इन्होंने तीसरी अवस्था बताई थी, उत्तर परंपरागत अवस्था। इसमें जो होता है वो जो लोगों की आशाएं होती, इच्छाएं होती, वो पूरे करने को लेकर, यानी कि जो बालक होता है वो लोगों के समाज में जो उसकी इमेज बनी हुई है, समाज उसके लिए जो एक्सपेक्टेशंस रखता है उसके आधार पर कार्य करता है। 101 नंबर क्वेश्चन दिया गया, अनुवांशिकता को कौन सी सामाजिक संरचना माना जाता है? जो अनुवांशिकता है वो कैसी होती है? स्थायी संरचना के अंतर्गत आती, क्योंकि इसमें कोई भी बदलाव संभव नहीं। जो जितने गुण माता पिता के आने हैं वो किसी ना किसी रूप में देखने को मिलेंगे, तो ये एक प्रकार से स्थायी संरचना के अंतर्गत आ जाता है। अगला क्वेश्चन 102 नंबर क्वेश्चन दिया गया कि जब एक, एक 40 मिनट की क्लास में सभी विद्यार्थियों व मुख्यतः विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों की मांग को पूरा करते हुए आप किस प्रकार से पढ़ाएंगे? जो 40 मिनट की क्लास है उसमें जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे भी हैं, सामान्य बच्चे भी, उनको आप कैसे पढ़ाएंगे? तो सभी विद्यार्थियों के लिए क्रियाकलाप आयोजित करवाकर, परंतु विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों पर ध्यान केंद्रित करते हुए, यानी कि हम क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट, प्रयोजन वर्क हमने आपको बताया था अभी, परियोजना कार्य हमने आपको बताया था, वो कराते हुए बच्चों को पढ़ाएंगे ताकि वे एक प्रकार से सभी को हम पढ़ा सकें। और जो आपके स्पेशल चाइल्ड क्लास में बैठे हैं, स्पेशल स्टूडेंट बैठे हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, उन पर हम विशेष ध्यान दे देंगे, क्योंकि उनकी जो सीखने की क्षमता है वो अन्य की अपेक्षा थोड़ी सी वीक हो जाती है, वो अपने को थोड़ा कमज़ोर महसूस करने लगते हैं। अगला क्वेश्चन है, बच्चों को अपने पैरों पर चलने के लिए उपयुक्त उम्र क्या मानी जाती है? तो कम से कम आ, कह सकते हैं हम लोग चौदह महीने, यानी कि लगभग सवा वर्ष का जब बालक होता है, वन पॉइंट टू फाइव उम्र का जब बालक होता है, चौदह पंद्रह महीने में बालक अपने पैरों पर चलने के लिए उपयुक्त उम्र का हो जाता है, यानी कि अपने पैरों पर खड़ा होने लगता है, धीरे धीरे चलने लगता है। अगला क्वेश्चन है, आरवी कैटल की तरल बुद्धि तुल्य है। तो दोस्तों इन्होंने तरल मोजक सिद्धांत दिया था। किसने दिया था? आरबी कैटल ने। किससे संबंधित था? बुद्धि से संबंधित सिद्धांत था यूपी टेट का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, आप कोई भी क्वेश्चन पेपर उठाएंगे उसमें आपको एक नाम जरूर देखने को मिलेगा, आरबी कैटल का नाम। आरबी कैटल ने तरल, तरल ठोस या तरल मोजक सिद्धांत दिया था, क्रिस्टलाइज्ड मॉडल के रूप में भी इसको जानते हैं, ये इन्होंने बताया था। इसमें तरल जो थी, दो चीजें थी, एक तरल एक ठोस। तो तरल बुद्धि जो थी ये किसके तुल्य बताई है? ये इन्होंने अनुवांशिक कारक, वंशानुगत कारक के रूप में इसको बताया है, जो कि हमारे अंदर माता पिता के गुण आते हैं, वो इन्होंने तरल के रूप में बताया है। अपने इस सिद्धांत के अंतर्गत तैयार कर लीजिएगा। आरवी कैटल, बुद्ध के सिद्धांत बहुत अच्छे से आते हैं, उसमें भी आरवी कैटल का सिद्धांत सबसे ज्यादा बार देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी कक्षा में निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल हो जाता है, यह क्या प्रदर्शित करता है? यह हमने आपको पहले भी बताया था, सीटेट में भी बताया था कि हमें कभी भी छात्र को दोषपूर्ण नहीं मानना, यानी कि हमें कभी भी यह नहीं कहना कि छात्र गलत है, ये नहीं पढ़ता था, इसका पढ़ने में मन नहीं लगता था, ये सब कुछ गलत करा। हमेशा किसकी असफलता है? शिक्षक की असफलता है, विद्यालय की असफलता है। वही यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा कि यदि छात्र अपने लक्ष्य को नहीं प्राप्त कर पा रहा है तो इसमें कहीं ना कहीं कमी किसकी है? टीचर की है, कहीं ना कहीं कमी किसकी है? स्कूल की है, प्रशासन की है, लेकिन कमी छात्र की नहीं है, क्योंकि हमारा कार्य ही है कि उसके लक्ष्य को उसको प्राप्त कराना एनी how, किसी भी प्रकार से। अगला क्वेश्चन है 106 नंबर क्वेश्चन, वंशानुक्रम तथा वातावरण के सिद्धांत का व्यक्ति की वृद्धि पर प्रभाव किसके अनुसार होता है? तो दोस्तों वंशानुक्रम और वातावरण जो होता है, वंशानुक्रम गुणात्मक रूप से वातावरण व्यक्ति को प्रभावित करता है। ठीक है दोस्तों, समझिएगा, वातावरण की बात यहाँ पर की जा रही है। उम्मीद करते हैं आपको प्रत्येक चीज अच्छे से समझ में आई होगी। जितने भी क्वेश्चन हमने आपको लास्ट क्लास में कराए थे, उसके आगे आज जो भी क्वेश्चन कराए हैं सब कुछ आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। शिक्षा को बाल केंद्रित शिक्षा माना जाता है जब कैसी शिक्षा होती है बाल केंद्रित? जब बालकों को केंद्र में रखकर बालक की इच्छाओं को, बालक की मांग, रुचि व अभिवृत्ति की को प्राथमिकता दी जाती है, यानी कि वो जिस रूप में सीख सकता है, जिस प्रकार से सीख सकता है, उस आधार पर उसको हम सिखाएं, उसकी मांगों को पूरा करें, उसकी रुचियों के आधार पर शिक्षण विधियों का प्रयोग करें। ये एक प्रकार की बाल केंद्रित शिक्षा होती है। और साथ ही साथ कैसी क्लास होनी चाहिए, एक प्रकार से ड्रोमो डेमोक्रेटिक वे में क्लास चलनी चाहिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है और आज का अंतिम क्वेश्चन आपके सामने है कि स्वयं की भावनाओं तथा संवेगों को नियंत्रित करने से संबंधित बुद्धि को क्या कहा जाता है। ये अंतःवैयक्तिक बुद्धि कहलाती है, जो स्वयं की भावनाओं को, अपने संवेगों को क्या, क्या कर लेता, नियंत्रित कर लेते हैं, इनको अंतःवैयक्तिक बुद्धि के रूप में जाना जाता है। आज के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। लास्ट क्लास का लिंक भी दिया गया है। आप के आज तक 108 क्वेश्चंस कंप्लीट कर दिए गए हैं पूरी मैराथन क्लास के। लगातार जो आपके आने वाले 10-15 दिन की क्लासेस हैं उसमें सब कुछ कवर करा देंगे आपके 90 प्लस मार्क्स आपको, क्योंकि क्वालिफाइंग एग्जाम है, इतने हर हाल में लाने हैं और यही हमारा पूरा फोकस है। बस आप लोग अपना 100% देते रहिए, निश्चित तौर पर आपके 90 प्लस मार्क्स जरूर आएंगे। यही आपका टारगेट भी होना चाहिए, चाहे किसी भी कैटेगरी से आप हैं, निश्चित तौर पर ये आपको लाना ही है। तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए सुबह की मैराथन क्लास, संस्कृत की क्लास, बस सब कुछ जरूर समझते रहिए, देखते रहिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।